नमस्कार, Financial with gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है म्यूचुअल फंड की बात आपके साथ हिंदी में। आज हम लोगों का विषय है कि म्यूचुअल फंड में एसआईपी बैंक से करूं या डायरेक्ट करूं या किसी एडवाइजर कंसल्टेंट्स के द्वारा यानी वित्तीय सलाहकार के द्वारा की जाए, किसमें फ़ायदा रहे। देखिए, ये आपका अपना खुद का विचार है कि मान लीजिए कोई चाहे हम जो है किसी एमडी डॉक्टर से अपना ट्रीटमेंट करावें या किसी जो है एमबीबीएस से करावें या जा कर के होम्योपैथिक क्या कहते हैं मेडिकल स्टोर से दवा लेकर के दवा खाएं। लेकिन जब मैटर आपका क्रिटिकल होता है तब जा कर के आप किसी न किसी सर्जन के पास या एमडी के पास ही जाएंगे, तब मेडिकल स्टोर वाला आपके काम नहीं आएगा। हाँ, चिकित्सा की कई और पद्धतियां हैं कि कोई जो है क्या कहते हैं एलोपैथिक में जाएं, आयुर्वेद में जाएं या किसी भी तरह में नीम हकीम वाले में जाएं, लेकिन जो है अंततोगत्वा लास्ट में सभी लोग जाते हैं किसी एमडी या अगर ऑपरेशन कराना है तो सर्जन के पास, तब इधर उधर नहीं भटकते हैं। उसी तरह से जब भी आप अपना फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट करें, चाहे डायरेक्ट करें या किसी ब्रोकर के द्वारा करें, ये आपके ऊपर निर्भर है। कोई बाउंडेशन नहीं है कि आपको करना ही करना है। Groww App से करें, कई लोगों ने पूछा है हम Groww App से करना चाहते हैं या फ़ोन पे से करना चाहते हैं, आपकी मर्जी है। पेटीएम से करें, ये आपकी इच्छा है कैसे करेंगे, आप अपना कैसे मैनेज कर लेंगे, जहाँ से भी करें, लेकिन आप बीच-बीच में एडवाइस जो है सलाह अपने वित्तीय सलाहकार से ज़रूर लेते रहें कि जिससे आपको जो है। और दूसरी चीज़, मान लीजिए आप निकलना चाहते हैं, घर से बाहर निकलना चाहते हैं, कहीं जाना चाहते हैं। आज के समय में हम सोचते हैं कि अमेरिका में जा कर के अच्छा बिजनेस मिल जाएगा, वहाँ पे काम कर लें, अच्छी सैलरी मिल जाएगी। उसके लिए आपको पहले प्लानिंग करनी होगी, वहाँ के हिसाब से अपने आप को तैयार करना होगा, उनके एटमॉस्फेयर में आपको फिट बैठना है, उसके लिए अपने आप को पूरी तरह से तैयार फिट करना होगा। जाने के लिए आपको घर से बाहर निकलना होगा, बाई एयरलाइन या जिससे भी जाना चाहें वहाँ पहुँचे तभी कर पाएंगे। ये नहीं कि आपने इच्छा किया और तुरंत जा कर के वहाँ काम शुरू हो गया। उसी तरह से अगर आप म्यूचुअल फंड में चाहे एसआईपी के द्वारा इन्वेस्टमेंट करें या वन टाइम, म्यूचुअल फंड में दो ही तरह से इन्वेस्टमेंट आपका हो सकता है। उसके बाद अलग-अलग टाइप से किया जा सकता है, लेकिन दो ही प्रकार से आप म्यूचुअल फंड को पैसा दे सकते हैं, तीसरा कोई ऑप्शन नहीं है। या तो आप लमसम यानी एक बार में दें या एसआईपी के द्वारा पार्ट में, कि हर महीने आपके अकाउंट से पैसा म्यूचुअल फंड कंपनी के अकाउंट में जाए, जिस इसको स्कीम को सेलेक्ट किया, और आपका इन्वेस्टमेंट होता रहे। ऐसा नहीं है कि आपने क्या किया कि जो है जा करके किसी म्यूचुअल फंड कंपनी में कैश दे दिया, नहीं दे सकते हैं। कुछ म्यूचुअल फंड कंपनी में आप साल भर में पचास हज़ार रुपये कैश इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे भी आपको आपकी केवाईसी बनेगी। इसीलिए आप देखिए 2008 के बाद से म्यूचुअल फंड या स्टॉक मार्केट में कोई स्कैम या घपला नहीं हुआ है। म्यूचुअल फंड में तो ख़ास तौर पे नहीं हुआ, क्योंकि उसके दो रीज़न है। पहली चीज़, कैश में इन्वेस्टमेंट नहीं लेंगे और बिना केवाईसी के कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे। यहाँ तक कि अगर आपके दो अकाउंट हैं, आपने जो अकाउंट रजिस्टर्ड कर रखा है उसके अलावा चाहते हैं कि हम दूसरे अकाउंट से अपना इन्वेस्टमेंट करें तो नहीं कर सकते। पहले उस अकाउंट को आपको ऐड कराना होगा, फिजिकल आपको रिक्वेस्ट देनी होगी म्यूचुअल फंड कंपनी को, तब होगा। अब आते हैं कि हम किस माध्यम के द्वारा अपना इन्वेस्टमेंट करें। आप मान लीजिए डायरेक्ट करना चाहते हैं, हमारे पास कई लोगों कमेंट्स आते हैं हम डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं लेकिन मुझे जानकारी नहीं है, जानकारी नहीं। और दूसरी चीज़, आप कहीं से भी करें, डायरेक्ट करें। डायरेक्ट करने का मतलब आप जा कर के म्यूचुअल फंड कंपनी में चले जाइए, कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, वहाँ से आपको हमेशा आपकी सारी सर्विसेज मिलती रहेंगी। या म्यूचुअल फंड कंपनी की जो है साइट पे चले जाइए, वहाँ से भी आप अपना कर सकते हैं। या जिस ऐप से भी करना चाहते हैं, पहले आप देख लीजिए उनकी जो कस्टमर केयर है वहाँ से आपको कितनी हेल्प मिल पा रही है। ऐसा नहीं कि आज आपने किसी ऐप को यूज़ करके जो है अपना इन्वेस्टमेंट शुरू कर दिया और बाद में पता चला कि जब ज़रूरत पड़ी या आपको कोई दिक्कत हुई तो कोई हेल्प नहीं मिल पाई, आपकी पूरी कमाई जो है, पैसा तो मिलेगा ही मिलेगा अगर म्यूचुअल फंड में लगा है, लेकिन उसके लिए आप परेशान हो रहे हैं। हम ये नहीं कहेंगे कि आपने किसी ऐप या किसी ऐसे द्वारा पैसा लगाया कि आपका पैसा डूब जाएगा, पैसा नहीं डूबेगा। अगर म्यूचुअल फंड में लगा है तो पैसा नहीं डूबेगा। हाँ, निकालने में हो सकता है आपको दिक्कत हो या कोई समस्या आ गई ऐप के द्वारा जो है आपके सामने दिक्कत आ रही, उस उन्हीं तरह के ऐप को यूज करिए जिनके कस्टमर केयर में आपकी बात आसानी से हो सके। अगर आपको म्यूचुअल फंड की बहुत अच्छी जानकारी है, आप डायरेक्ट म्यूचुअल फंड कंपनी में जा कर के डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर लीजिए। किसी बैंक के द्वारा जाने में भी जा सकते हैं, लेकिन वो बैंक उसके लिए अथराइज है या नहीं है ये देखना होगा आपको। ऐसा तो नहीं कि वो खाली एजेंट की तरह काम कर रही हो, सिर्फ अपने ही म्यूचुअल फंड के फंड को सेलेक्ट कर रही करके बेच रही हो, प्रमोट कर रही हो। क्योंकि आपको जो फंड सूट करेगा, कितने समय के लिए सूट करेगा, ये वही आदमी आपको जो है एडवाइस कर पाएगा, सलाह दे पाएगा, जो कि उस फील्ड का एक्सपर्ट हो, जानकारी हो। ये नहीं किसी ने आज जा करके जो है अपना एमपी का रजिस्ट्रेशन ले लिया और बेचना शुरू कर दिया। कम से कम आठ दस साल का उसके पास एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, मार्केट की जानकारी होनी चाहिए कि फंड मैनेजर किस तरह से फंड सेलेक्ट कर रहा है। आप किसी भी म्यूचुअल फंड की म्यूचुअल फंड कंपनी के फंड मैनेजर को इंस्ट्रक्ट नहीं कर सकते कि आप जो ये फंड ही खरीदिएगा।
हमारे पास भी हमारे एक इन्वेस्टर थे, पहले प्रोफेसर थे, उन्होंने एक फंड से इसलिए पैसा निकाल लिया कि इस फंड ने जो है इस स्टॉक में पैसा लगाया, हम नहीं लगाएंगे। आपके कहे अनुसार कोई फंड मैनेजर अपनी स्ट्रैटेजी नहीं चेंज करेगा। इससे हर लोग जो है बिल्कुल कंफर्म रहें, निश्चिंत रहें। फंड मैनेजर की अपनी एक रिसर्च टीम होगी, उसी के अनुसार जो है लगाएंगे। हाँ, डायरेक्ट और रेगुलर प्लान में इन्वेस्टमेंट करने में आपके रिटर्न पे थोड़ा अंतर आएगा, बहुत ज़्यादा नहीं आएगा। लेकिन जब किसी वित्तीय सलाहकार यानी एडवाइज़र के द्वारा लगवाएंगे तो उसके रिटर्न ज़्यादा इसलिए आएंगे क्योंकि जो है वो समय समय पर आपको गाइड करता रहेगा कि कब कहाँ पे आपके पैसे में क्या एक्शन लेना है। और डायरेक्ट में आपके सामने ऐसी कोई भी फैसिलिटी नहीं रहेगी, आपको कोई भी नहीं बताने वाला होगा कि आपको अब क्या करना है। लगाया पैसा, देखा मार्केट नीचे आ गई, मेरा पैसा आधा हो गया, अब मार्केट डूब जाएगी, हमको अपना पैसा निकाल लेना चाहिए। अगर आप इन सब चीज़ों में सक्षम हैं तो आप डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करिएगा, आपके लिए बेहतर रहेगा। अगर नहीं सक्षम है तो किसी वित्तीय सलाहकार जो आपके आसपास हो देख लीजिए, नहीं गूगल पे जा कर के सर्च करिए, एम्फी की साइट पे डालिएगा, म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर्स या mutual fund adviser near me, अपना पिन कोड डालिए, आपके पास की पूरी लिस्ट आ जाएगी। फिर भी अगर कोई दिक्कत हो तो एक ऐप हम बता रहे हैं, A D I R O H A H, Adiroh, उसको डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, उससे करिएगा। हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी एक लिंक लगा होता है, उस पर क्लिक करिए, वहाँ से करिए। फिर भी कोई दिक्कत आती है हमारे ऑफिस में फ़ोन करिए, हमारी टीम आपकी पूरी की पूरी सहायता करेगी। इसके अलावा कुछ हमारे पास कमेंट्स आए हैं, उन पे भी हम आज रिप्लाई देना चाहेंगे अलग-अलग, लेकिन हमको अच्छे लगे कि हर एक आदमी को इसकी जानकारी होनी चाहिए। हम भी पहले जब इस फील्ड में नहीं थे, छोटे थे, तो सोचते थे कैसे क्या होगा। पूछा गया है कि जो है डीमैट अकाउंट की केवाईसी और पेपर कहाँ रखने चाहिए। इसमें आपको सिर्फ अपने ब्रोकर का नाम याद रखना है, जो आपका डीमैट अकाउंट नंबर वो याद रखिएगा। केवाईसी आपका पैन नंबर भी हो, पैन नंबर ही होगा, पैन कार्ड आपके पास हमेशा ही रहेगा। और जो आपकी डीमैट स्टॉक मार्केट में केवाईसी बनी वही म्यूचुअल फंड में काम करेगी, इसलिए आपको इसके पेपर रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। अपना ब्रोकर याद रखिएगा, क्लाइंट मास्टर याद रखिएगा, डीमैट अकाउंट नंबर याद रखिए, कहीं डायरी पे नोट कर लीजिएगा। इसी में आपका काम चलता रहेगा। ये नहीं कि सारे के और सारी चीज़ें आपके ब्रोकर या उसमें जो है हमेशा पोर्टल पे अवेलेबल रहेंगी। जब भी आपको अपनी आयकर विवरणी वगैरह कुछ भी जमा करना हो तो वहाँ से पूरी डिटेल्स डाउनलोड कर सकते हैं।
और पूछा है, दस साल की एसआईपी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, अगले दस साल और बढ़ाना चाहते हैं, क्या करना होगा? अगर आपने जब फॉर्म भरा था उसमें पहले ही मेंशन कर दिया कि 10 साल तक मुझे एसआईपी चलानी है, तो उस जो 10 साल कंप्लीट होगा वहीं से आपकी एसआईपी यानी ईसीएस बैंक से डेबिट होना बंद हो जाएगा। उस समय आपको दूसरा ECS form, mandate form भर करके जो है देना होगा म्यूचुअल फंड कंपनी की, तो आगे कंटिन्यू रहेगा। ऐसे बचने के लिए आप जो है उसमें अपनी इच्छा अनुसार कोई भी टाइम ना लिखें, जब तक हम चाहें ऐसा कर दिए तो वो चलता रहेगा। एक सज्जन ने पूछा है कि पाँच साल पाँच सौ रुपये की एसआईपी हम चालीस साल चलाना चाहते हैं, हमारा कितना रिटर्न आएगा? आपके विषय में जान करके बहुत प्रसन्नता हुई कि कम से कम आप जो है उत्सुक हैं और दूसरे लोगों को इसके लिए इनकरेज कर रहे हैं, उत्साहित कर रहे हैं। आशा है कि वो भी लोग जो है इसका जवाब सुन करके इसमें जो है पैसा लगाने के लिए जो है प्रेरित होंगे। अगर आप पाँच सौ रुपये चालीस साल तक जमा करेंगे तो आपका कुल जमा होगा दो लाख चालीस हज़ार रुपये। पंद्रह परसेंट के हिसाब से आपके पास रिटर्न चालीस साल बाद एक करोड़ पंद्रह लाख रुपए आएगा। ये आपका बहुत अच्छा विचार है। पाँच सौ रुपये हैं, पाँच सौ रुपये से आप शुरुआत करिए। बीच में जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती रहे अपना एसआईपी अमाउंट बढ़ाते रहिए, जिससे आगे की जो है धन का संकट ना उत्पन्न हो। गरीबी में आदमी पैदा तो हो लेकिन गरीब नहीं मरना चाहिए। पैदा होना अपने हाथ में बात नहीं होता है, लेकिन जो है आगे गरीबी को कंटिन्यू रखना यानी गरीबी में ही जीना, ये जो है अपने ऊपर निर्भर है। धीरू भाई अंबानी भी पहले पेट्रोल पंप में काम करते थे, लेकिन उन्होंने अपनी लगन से जो है इतनी ज़्यादा उन्नति की। आज उनकी कई कंपनियां चल रही, वो तो नहीं है, उनके बच्चे लोग चला रहे हैं। ये आप भी कर सकते हैं। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।